Don't forget to subscribe our channel and tap the bell icon for receiving the notifications Hello and welcome to Gyanagali मेरा नाम है अर्श और आज हम देखेंगे इन्पलैमो का मुबाई कवर फॉर आईफोन एट प्लस मैंने ये मुबाई कवर पेटी एम मौल से खरीदा था और जो की दो से तीन दीन में आसानी से डिलिवर हो गया तो बीना वक्स जाया करें हम इन्पलैमो का जो कवर है उससे बाहर निकालते हैं इसकी बाक्स काफे सिंपल सी है एक छोटा सा बाक्स है और इसमें कुछ एक्स्ट्रा प्रोटेक्शन नहीं दिया हुआ है मुबाई कवर के लिए जो इसे बचा सकता है किसी डैमेज से तो आप देख सकते हैं एक छोटी सी पॉली बैग में ये पैक किया हुआ है तो आइए देखते हैं कि ये इन फ्लैमो का कवर पॉर आइफोन एट प्लस किस तरह से दिखता है तो ये कवर हमने बाहर निकाला है और हम देख सकते हैं कि एक थिन से तर्मो कॉल शीट इसमें दी हुई है ये पॉर प्रोडेक्शन ये रहा इन फ्लैमो का ब्रैंडिंग जो कवर है वो और ये रहा इन फ्लैमो का बैक कवर जो सूट होता है आइफोन एट प्लस के लिए के इसकी जो finishing है वह काफी smooth और काफी अच्छी है जो glossy लुक भी देती है और जो इसके एजेज वह बहुत ही अच्छे से finish किय हुए है और काफी lightweight भी है आप देख सकते हैं यह देखिए मैंने जूम इन किया हुआ है और आप इसके एजेस देख सकते हैं काफी अच्छे से फिनिश किया हुआ है करही पर भी आपको अनिवन सर्पेस्स या पर इसकी जो कॉलिटी है वो कही पर भी ऐसे अनिवननेस नहीं लगेगा उसमें यहां पर आप देख सकते हैं कि जो स्क्रीन ओन आफ के लिए जो बटन रहता है उसके लिए काफी अच्छे से प्रोजेक्शन किया हुआ है इसमें मुबाईल साइलेंट करने के लिए जो बटन रहता है जो प्रोजेक्ट किया हुआ रहता है आईफोन में आउट साइट पे उसके लिए एक स्लॉट है और ये वॉल्यूम अन उफ के लिए आप देख सकते हैं कितना क्लॉसी और कितना अच्छा फिनिशिंग दिया है इस कवर को इसकी अच्छी बात यह है कि जब हम मुबाईल को किसी टेबल पर या किसी प्लैट सर्फेस पर रखते है या रेस्ट करते है तो यहां पर एक चार पॉइंट्स का रेस्टिंग दिया हु सकते हैं कि किस तरफ से जो चार रेस्टिंग पॉइंट से वह बाहर की तरफ प्रोजेट होता है ताकि आपका कैमेरा सेफ रह सके वाइल रेस्टिंग हमने इसे क्लोजली जूम करके फ्लैश ओन करके रेकॉर्ड किया है ताकि हम देख सके कि कुछ इवननेस या पिर कहीं प कॉलिटी के वज़े से रहते है है तो वह हमें नजर आए बट इस कोई नॉर्मल एंड यहर तरह के मोबाइल कवर्स में आपको देखने मिलेंगे झाल